आपके mobile फ़ोन में जो डाउनलोड video audio songs पड़े हुए हैं, उनको अपने memory card में सेंड करना चाहते हैं। अपने mobile फ़ोन से sd card में songs कैसे डालते हैं तो इसका मैं पूरा प्रोसेस बताता हूं आपको स्टेप बाय स्टेप। तो इस video को पूरा एंड तक देखिएगा, तभी आपके समझ में आएगा। तो इसी के बारे में जानते हैं। तो जैसे जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे वैसे आपको भी करना है। इसमें से दो तरह से आप गाने को अपने memory card में भेज सकते हैं। नंबर एक है इसमें कॉपी का ऑप्शन, कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। नंबर दूसरा है मूव का ऑप्शन, इसमें मूव भी कर सकते हैं। तो चलिए इसका जानते हैं पूरा प्रोसेस।
तो मैं आ गया हूँ अपने mobile फ़ोन की स्क्रीन में। अब मैं ओपन करता हूँ माई फाइल्स। यहाँ पे माई फाइल्स का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। दूसरा यहाँ पे म्यूजिक का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो म्यूजिक में क्लिक नहीं करना है। म्यूजिक में क्लिक करने से गाने नहीं सेंड होंगे आपके memory card में। तो हमें यहाँ पे फाइल का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो फाइल में क्लिक करना है। फाइल में क्लिक होने के बाद तो यहाँ पे हमें कई सारे फोल्डर देखने को मिलते हैं, जैसे audio, photo, video. तो जो हम सेंड करना चाहते हैं उस फोल्डर को ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद उनको सेलेक्ट करेंगे। तो जैसे कि मैं audio songs send करना चाहता हूँ अपने memory card में, तो मैं ऑडियो वाला फोल्डर ओपन करता हूँ। इसके बाद कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलता है। यहाँ पे हमारे ऑल songs पड़े हुए हैं। तो जितने songs को मैं सेंड करना चाहता हूँ उनको मैं सिलेक्ट कर लूँगा। सिलेक्ट करने के लिए इस songs में हमें टच करके रखना है। कुछ इस प्रकार टच करके रखने के बाद यहाँ पे सिलेक्ट हो गए। यहाँ पे जो आइकन दिखाई दे रहा है तो इसमें क्लिक कर देंगे कुछ इस प्रकार, तो ऑल सेलेक्ट हो जाते हैं। इसके बाद हम ऑल सेलेक्ट नहीं करना चाहते हैं, जितने songs send करना चाहते हैं उनको सेलेक्ट कर लेते हैं। तो मैं इतने सॉन्ग सेलेक्ट कर लिया हूँ। अब इसके बाद यहाँ पे मूव का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो इसमें क्लिक करते हैं। मूव में क्लिक करने के बाद यहाँ से mobile फ़ोन के स्टोरेज से ये songs हट करके ओनली sd card में ही सेव हो जाएंगे। तो कुछ इस प्रकार टच करते हैं। यहाँ पे sd card का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो sd card को आपको चूज करना है। इसके बाद यहाँ से आप फोल्डर चूज कर सकते हैं जिस फोल्डर में आप सेव करना चाहते हैं इन songs को। तो मैं यहाँ पे म्यूजिक का ऑप्शन चूज करता हूँ। इसके बाद मूव टू हेयर पे क्लिक करना है। तो ये देखिए, ये हमारे songs मूव हो चुके हैं। इसके बाद अब बात आती है कॉपी की। तो चलिए जानते हैं कॉपी कैसे करते हैं। तो सेम वही प्रोसेस करना है, टच करके रखना है songs को।
इसके बाद यहाँ पे कॉपी का ऑप्शन बता रहा है, तो यहाँ पे कॉपी में क्लिक करना है। कॉपी से ये होता है कि ये ही songs आपके फ़ोन की स्टोरेज में भी पड़े रहेंगे और यही songs आपके sd card में भी कॉपी हो जाएंगे। तो कॉपी का ऑप्शन यहाँ पे देखने को जो मिल रहा है, इसमें क्लिक करते हैं। तो वही प्रोसेस आपको करना है। sd card का ऑप्शन देखने को मिल रहा है तो इसमें क्लिक करना है। इसके बाद जिस फोल्डर में आप सेव करना चाहते हैं वो फोल्डर चूज करना है। तो मैं इसको म्यूजिक में कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पे कॉपी टू हेयर का ऑप्शन बता रहा है, तो इसमें क्लिक करना है। तो ये देखिए हमारे songs कॉपी हो चुके हैं। इसके बाद आप अपनी sd card में चेक भी कर सकते हैं इनको। तो हम बैक होते हैं यहाँ से, चेक करते हैं अपने sd card को। तो यहाँ पे sd card का ऑप्शन बता रहा है हमारा, तो इसमें क्लिक करते हैं। क्लिक होने के बाद जिस फोल्डर में हम songs send किए थे उस फोल्डर को ओपन करते हैं। जैसे कि मैं म्यूजिक में किया था तो म्यूजिक को ओपन करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरे songs जितने कॉपी पेस्ट मूव किया था वो songs आ चुके हैं। और आप ऐसे ही अपने mobile phone से sd card में video audio photo send कर सकते हैं।
तो video कैसी लगी, video अच्छी लगी है तो लाइक करिए, शेयर करिए और comment बॉक्स में comment करके ज़रूर बताइएगा video कैसी लगी। चैनल में पहली बार है तो सब्सक्राइब करिएगा। अगली video आप किस टॉपिक में देखना चाहते हैं comment में comment करके बताइएगा। तो मिलते हैं आपसे अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद।